काम है। सही आपने कहा, सिर्फ और मोबाइल पर ट्वीट करते रहते हैं, बाकी विदेश घूमते, जनता के बीच जाने का फुर्सत ही नहीं है इनको। जब बोले ना सत्ता में रहते हैं, जब पावर में रहते हैं तो इनको लूटने से फुर्सत नहीं, पांच पांच विभाग दबा के बैठे रहते हैं तो फुर्सत कहाँ मिलता है। अब ये जनता को बहकाने का, भड़काने का काम सोच रहे हैं, जाएंगे तो बहकाएंगे भड़काएंगे, अभी पानी में नहीं जाएंगे। बाढ़ आया तो एक बार भी नहीं जाएंगे पानी में घूमने के लिए, काहे कि उनको खतरा है वहाँ पर। सारा मछली और भात का आनंद निकल गया, जीरो पे आउट हो गए और सारा आनंद निकल गया। हेलीकॉप्टर में घूम के मछली खिला खिला के लोगों को तरसा रहे थे ना, तो मछली खाने वाला, मछली पालने वाला इनको तरसा दिया है। अब इनको फिर नसीब नहीं होगा हेलीकॉप्टर दौरा।
तो हमारे साथ बात करने के लिए हैं bihar सरकार में मंत्री neeraj kumar bablu. Tejashwi Yadav Bihar से बाहर हैं और उन्हीं का इलाका राघोपुर जो है वो बाढ़ से डूबा हुआ है, कैसे देखें?
देखिए, लगातार ये लोग जनता से दूर रहते हैं। जनता जब तकलीफ में रहती है तो ये लोग हनीमून मनाने जाते हैं, विदेश घूमने जाते हैं, और जब सत्ता में बैठे रहते हैं तो उस समय जनता का याद भी नहीं रहता है। अब कहते हैं कि हम निकलेंगे जनता के बीच में, जाएंगे जनता को बहकाने के लिए। अभी बाढ़ में जनता फंसी हुई है, उनको याद नहीं आ रहा है। वो काम करने वाले नहीं हैं, राजा के पेट से पैदा लिए हैं, सोना का चम्मच लेकर आते हैं। कैसे कीचड़ में जाएंगे, कैसे पानी में जाएंगे, उसके लिए तो हम लोग हैं। कीचड़ में जाने के लिए, पानी में जाने के लिए लोगों को कंधा पे बैठा के निकालते रहते हैं हम लोग। हमारे यहाँ फ्लड आता है और हमारे यहाँ जब जब फ्लड आया है तो लोग देखा है कैसे हम लोग कंधे पर लोगों को निकालते हैं। ये लोग जनता का सुनने वाले नहीं हैं, ये लोग बड़े बड़े लोगों का सुनते हैं, बड़े बड़े लोगों के बीच में जाने वाले हैं।
bihar में बढ़ते अपराध हो या फिर लॉ एंड शिक्षा का मामला हो, ट्वीट के माध्यम से, बयान के माध्यम से
बस बस इतना ही काम है। सही आपने कहा, सिर्फ और मोबाइल पर ट्वीट करते रहते हैं, बाकी विदेश घूमते, जनता के बीच जाने का फुर्सत ही नहीं है इनको। जब बोले ना सत्ता में रहते हैं, जब पावर में रहते हैं तो इनको लूटने से फुर्सत नहीं, पांच पांच विभाग दबा के बैठे रहते हैं तो फुर्सत कहाँ मिलता है। अब ये जनता को बहकाने का, भड़काने का काम सोच रहे हैं, जाएंगे तो बहकाएंगे भड़काएंगे, अभी पानी में नहीं जाएंगे। बाढ़ आया तो एक बार भी नहीं जाएंगे पानी में घूमने के लिए, काहे कि उनको खतरा है वहाँ पर। वो काम के लिए हम लोग हैं।
Mukesh Sahani को किस रूप में देख रहे हैं? bihar में इन दिनों वो यात्रा पे भी निकलने वाले हैं और जिस तरह से उन्होंने चुनाव लड़ने का ऐलान सभी सीटों पर किया है, कैसे देख रहे हैं?
उनको सभी सीटों पर लड़ना चाहिए, फिर अपना पता चलेगा हैसियत का। सबसे बड़ी बात है, जब जनता रिजेक्ट कर देती है ना, तो सिर्फ Twitter, बयानबाजी यही सब चलते रहता है। ये लोग रिजेक्टेड लोग हैं, जनता इन लोगों को रिजेक्ट कर दिया है, इसलिए अनाप शनाप बयानबाजी करते हैं।
एक समय में Tejashwi Yadav के साथ घूमते थे, मछली और भात, ये
सारा मछली और भात का आनंद निकल गया, जीरो पे आउट हो गए और सारा आनंद निकल गया। हेलीकॉप्टर में घूम के मछली खिला खिला के लोगों को तरसा रहे थे ना, तो मछली खाने वाला, मछली पालने वाला इनको तरसा दिया है। अब इनको फिर नसीब नहीं होगा हेलीकॉप्टर दौरा। देखिए, श्याम रजक जी आरजेडी में थे, अभी अभी फिर से जेडीयू में आए हैं। हम लोग उनका सम्मान भी करते हैं, लेकिन इस तरह के बयानबाजी से उनको बचना चाहिए। पूरा एनडीए जानता है कि bihar उस क्राइटेरिया को नहीं फुलफिल करता है जिसमें विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। तो bihar को विशेष पैकेज माननीय प्रधानमंत्री दिए हैं, चाहे वो रोड का सेक्टर हो, हज़ारों करोड़, सिक्स लेन का सड़क, तीन तीन सिक्स लेन का सड़क पास हुए, एक्सप्रेस वे पास हुआ है, मेडिकल कॉलेज पास हुआ है, एयरपोर्ट पास हुआ है, पर्यटन के क्षेत्र में इतना ज़्यादा पैसा आ रहा है। हर क्षेत्र में माननीय प्रधानमंत्री जी bihar को विशेष पैकेज दिए हैं, इससे bihar का संपूर्ण विकास होगा, ये बिल्कुल तय है। इस तरह के बयानबाजी से बचना चाहिए।
एक तरफ नीतीश कुमार को, नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री को लेटर लिख करके धन्यवाद दिया, अयोध्या में राम मंदिर बनाया गया, फिर पुनौरा धाम से जोड़ने की भी उन्होंने वंदे भारत का अपील की है। दूसरे तरफ श्याम रजक का इस तरह से बयान देना, क्या लग रहा है?
देखिए, पुनौरा धाम माननीय प्रधानमंत्री जी के नज़र में है, पूरा केंद्र सरकार और यहाँ bihar की सरकार दोनों लग करके वहाँ भी भव्य मंदिर का निर्माण होना है, ज़मीन एक्वायर हो रहा है, ये सारा काम हो रहा है, बीच में बयानबाजी की कोई ज़रूरत नहीं।
आपने सुना कि क्या कुछ कहना था bihar सरकार में मंत्री neeraj kumar bablu का। बता दें कि एक तरफ bihar में कई जगहों पर बाढ़ से जो है कई इलाका डूबा हुआ है, तो वहीं नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav bihar से बाहर हैं। ऐसे में एनडीए ने जो है तमाम नेताओं के तरफ से प्रतिक्रिया Tejashwi Yadav के विरुद्ध में जो है वो दी जा रही है। इसी क्रम में bihar सरकार में मंत्री neeraj kumar bablu ने भी जमकर बरसा और कहा कि जब भी bihar में फ्लड या फिर कोई भी आपदा आए तो एनडीए के तमाम नेता जो हैं लोगों के बीच रहते हैं, उनकी मदद करते हैं, लेकिन Tejashwi Yadav bihar से गायब हैं। वहीं उन्होंने mukesh sahani पर भी जो है जमकर निशाना साधा और कहा कि एक समय में Tejashwi Yadav के साथ मिलकर हेलीकॉप्टर में मछली का जो है वो आनंद उठाते थे, लेकिन आज mukesh sahani को हम खुद कहना चाहेंगे कि उनको सभी सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए, तभी उनका अपना जो है हैसियत पता चल चलेगा। इसका बस इतना ही, बने रहिए news4Nation के साथ। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।